Good morning, how are you? I hope you are fine. चलिए आज हम डिस्कस करते हैं हमारे Plant Kingdom को। ये आपकी 11th Bio में चैप्टर 3 में पार्ट 1 वीडियो है। इसमें हम इंट्रोडक्शन के बारे में डिस्कस करेंगे और Plant Kingdom को किन 5 फर्दर क्लासेस में डिवाइड किया गया इसको जानेंगे और इनके कुछ एग्जाम्पल्स को स्टडी करेंगे। I hope you will like this presentation और आपके लिए बहुत ही बढ़िया डायग्राम्स मैंने अरेंज किए हैं विद लेबलिंग, जिससे कि आप इनको मेमोराइज कर सकें। I hope you will like this presentation. It is, you will find it is very useful for your exam point of view. Okay, सबसे पहले तो हम बात कर लेते हैं कि प्रीवियस चैप्टर में हमने आर एच वाइटेकर से प्रपोज हमारा 5 किंगडम क्लासिफिकेशन स्टडी किया था और लास्ट वीडियो में हमने मोनेरा, प्रोटिस्टा, फंजाई के बारे में जाना था, इवन वायरस के बारे में जाना था। ठीक है, इसके अलावा जो दो और किंगडम थे जो उनके थे हम कहेंगे क्लासिफिकेशन में, वो था Plant Kingdom, जो कि अपने आप में एक बहुत बड़ा किंगडम है और उस इस चैप्टर के अंदर हम Plant Kingdom के बारे में स्टडी करेंगे। ओके, ये, ये क्लासिफिकेशन भी आर एच वाइटेकर साहब ने ही प्रपोज किया था। ओके, ठीक है, लेकिन इसके अंदर इस फर्दर जो Plant Kingdom है उनकी मॉर्फोलॉजी के बेसिस पर, उनके रिप्रोडक्शन के बेसिस पर, उनकी सेल टाइप के बेसिस पर, उनके न्यूट्रिशंस के बेसिस पर, इवन उनके एग्जिस्टेंस के बेसिस पर, उनकी स्ट्रक्चरल हम एनाटॉमी के बेसिस पर, इन सभी के बेसिस पर इन सभी को फर्दर क्लासीफाई किया गया है। जैसे कि मैं ऑलरेडी यहाँ पर मेंशन किया हुआ है, on the basis of external characters, anatomy of tissues, embryology, embryo development of embryo, ultrastructure, microscopic structures और फाइटोकेमिस्ट्री जो इसमें केमिकल्स हैं जो कि फोटोसिंथेसिस में इन्वॉल्व है, इनके बेसिस पे फर्दर क्लासीफाइड किया है। ओके, वैसे ये जो क्लासिफिकेशन इसके बारे में और कुछ डिटेल में जानेंगे, लेकिन सबसे पहले हम जान लें कि Plant Kingdom को किन 5 डिवीजन्स में डिवाइड किया। ये हमेशा हमेशा ध्यान रखना है हमें कि ये प्लांट के 5 किंगडम्स कौन से हैं बेसिकली। ओके, फर्स्ट है हमारा Algae, जिसके अंदर हम एल्गीज़ की जितनी भी एल्गीज़ होती हैं, रेड, ब्राउन, ग्रीन Algae, इनके बारे में डिस्कस करेंगे। सेकंड जो ग्रुप है हम ब्रायोफाइटा के बारे में डिस्कस करेंगे डिवीज़न में। थर्ड डिवीज़न है यह Pteridophytes के बारे में डिस्कस करेंगे और फोर्थ में है हमारा जिम्नोस्पर्मा एंड Angiosperma. आप जानते ही हमेशा से पढ़ते हुए आए हैं कि Gymnosperm में वो सीड्स होते हैं जिनको हम नेकेड सीड्स कहते हैं, जिनके ऊपर कोई कवरिंग नहीं होती है। ठीक है, और साइकस और पाइनस उसके एग्जाम्पल हैं। और Angiosperm वो एक डिवीज़न है जिससे हमें ज़्यादातर मैक्सिमम फ्रूट्स और वेजिटेबल्स मिलते हैं जो हमारे न्यूट्रिशन की ज़रूरत को पूरा करते हैं। बट इसके अलावा इन्वायरमेंट के अंदर जो इकोलॉजिकल बैलेंस है वो सभी को मेंटेन करने में और सभी साइकिल्स को मेंटेन करने में इन सभी प्लांट किंगडम्स के डिवीज़न्स का बहुत बड़ा रोल है। ओके, चलिए डिस्कस कर लेते हैं कुछ और। जो क्लासिफिकेशन है Angiosperm का, बेसिकली ठीक है, ये जॉर्ज बेंथम और जोसेफ डाल्टन हुकर ने प्रपोज किया था, वही है। और उसका बेसिक ये है कि ये नेचुरल सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन है फ्लावरिंग प्लांट का, जो कि इन दोनों साइंटिस्ट ने, बायोलॉजिस्ट ने ईजाद किया था, George Bentham and Joseph Dalton Hooker. और इन्हीं का ये जो ये क्लासिफिकेशन सिस्टम है सबसे ज़्यादा अप्रूव है। इवन हमारे पास में क्लासिफिकेशन सिस्टम और भी हैं, टोटल मिलाकर करीबन 5 से 6 क्लासिफिकेशन है, लेकिन अप्रॉक्सीमेटली 3 क्लासिफिकेशन सिस्टम्स हैं जिनको सबसे ज़्यादा कंसीडर किया जाता है, जो हमारी हेल्प करते हैं। जोसेफ, अ, डाल्टन हुकर और जॉर्ज बेंथम हुकर ने जो हमारे को क्लासिफिकेशन प्रपोज किया था बेसिकली फ्लावरिंग प्लांट के केसेस में, आप ध्यान रखिएगा, इनके पीछे यही पांचों पांचों फैक्टर थे जो काम कर रहे थे, external characters, anatomy, embryology, ultrastructures and phytochemistry. तो इनके बेसिस पे बहुत हेल्प मिलती थी, ठीक है। लेकिन चलिए कुछ और भी हमारे क्लासिफिकेशंस हैं प्लांट्स को स्टडी करने के लिए, उन, वो भी हमारे पास में है जिनका बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। अच्छा, जो नेक्स्ट हमारा इंपॉर्टेंट है जिसे हम फर्स्ट कहेंगे आर्टिफिशियल क्लासिफिकेशन सिस्टम है, जो कि बेसिकली मॉर्फोलॉजी पे ही आधारित था। मॉर्फोलॉजी बेसिकली द प्लांट के जो एक्सटर्नल कैरेक्टर्स हैं उसके बेसिस पे ही ये क्लासिफिकेशन सिस्टम है प्रपोज किया गया था। इसमें सिर्फ इसकी मॉर्फोलॉजी को, उसकी बनावट को हम प्रपोज करते हैं, उसके बेसिस पे स्टडी करते हैं, कैरेक्टर्स को आइडेंटिफाई करते हैं, तो इसको कहा जाता है basically artificial classification system. Okay, next हम डिस्कस कर लेते हैं that is phylogenic classification system. और फाइलोजेनिक से आप जानते हैं कि फाइलोजेनिक रिलेशनशिप में हम इवोल्यूशनरी रिलेशनशिप को स्टडी करते हैं कि किस प्लांट से कौन सा दूसरा प्लांट है डेवलप हुआ है और दोनों प्लांट्स के अंदर क्या सिमिलैरिटी है। इस तरीके से हम प्लांट्स के डेवलपमेंट के बारे में जान सकते हैं इवोल्यूशनरी रिलेशनशिप को स्टडी करके, और इस क्लासिफिकेशन सिस्टम को कहते हैं phylogenic classification system. Third classification system है न्यूमेरिकल टेक्सोनॉमी में, और इसके बेसिस पे क्या होता है कि स्पेसिफिक जो भी कैरेक्टर्स आप मॉर्फोलॉजी में आप ऑब्जर्व कर सकते हैं, इन सभी कैरेक्टर्स को एक स्पेसिफिक नंबर और स्पेसिफिक कोड असाइन किया जाता है, दिया जाता है। फॉर एग्जांपल, आप लीफ की शेप डिफरेंट डिफरेंट हो सकती है, उसके बेसिस पे आप उसको एक स्पेसिफिक कोड देंगे, और फाइनली ये जितने भी कोड एक स्पेसिफिक प्लांट के होते हैं उन सभी डाटा को प्रपो-, अ, हम कह सकते हैं प्रोसेस्ड किया जाता है using the computer. Okay, and finally what happens, तो इसकी वजह से एक प्लांट के अंदर जितने भी कैरेक्टर्स प्रेजेंट हैं उनको स्पेसिफिक डाटा दिया जाता है, उसके बेसिस पे हम सिमिलैरिटीज़ को स्टडी करते हैं, ठीक है, और इसी को हम कहते हैं numerical taxonomy. Okay, numerical taxonomy. Fourth है हमारा साइटोटैक्सोनॉमी। इसका रिलेशनशिप है बेसिकली क्रोमोसोम्स पर। आप जानते ही हैं कि सभी ऑर्गेनिजम्स में क्रोमोसोम नंबर डिफरेंट होते हैं, इसी तरीके से प्लांट्स के अंदर भी सभी प्लांट्स के अंदर भी हम जान सकते हैं कि हम एक कैटेगरी से दूसरी कैटेगरी में मूव करेंगे तो क्रोमोसोम के नंबर और क्रोमोसोम के स्ट्रक्चर्स हैं वो चेंज हो जाते हैं, उनके बिहेवियर चेंज होते हैं। इसी के बेसिस पर हम प्लांट्स के अंदर स्टडी कर सकते हैं। तो इसी को कहा जाता है साइटोटैक्सोनॉमी, जिसमें हम क्रोमोसोम के नंबर, स्ट्रक्चर और बिहेवियर को स्टडी करते हैं। तो I hope आपको ये अच्छा लगा होगा कि क्लासिफिकेशन सिस्टम और भी हैं जिनके बेसिस पे प्लांट को फर्दर क्लासीफाइड किया गया। एक बहुत ही इंपॉर्टेंट है कीमोटैक्सोनॉमी। कीमो वर्ड से बेसिकली होता है केमिकल्स। ओके, बेसिकली सभी प्लांट्स है ये फोटोसिंथेसिस प्रपोज करते हैं और इन सभी में different type of chemical constituents presents होते हैं जिनकी बेसिस पर प्लांट्स के अंदर स्पेसिफिक फंक्शंस और रोल प्ले होते हैं। अगर हम जान लें और जो हम केमिकल के बेसिस पर जो इंग्रेडिएंट और पिगमेंट्स प्रेजेंट हैं इसके बेसिस पे भी हम प्लांट्स को क्लासीफाई कर सकते हैं। जैसे कि, जैसे कि आप एल्गीज़ में स्टडी करेंगे कि एल्गीज़, ग्रीन एल्गीज़ को अदर क्लासीफाई किया गया है, अदर एक सब ग्रुप में हम क्लासीफाई किया हुआ है, ब्राउन Algae को अलग में स्टडी करते हैं और रेड Algae को बेसिकली उसमें जो केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट हैं। तो ये फर्दर जो क्लासिफिकेशंस की सब क्लास हैं उनमें स्टडी करने में हेल्प करता है, उनको आइडेंटिफाई करने में हेल्प करता है और उनके अंदर होने वाले केमिकल प्रोसेस को स्टडी करने में हमें हेल्प मिलती है। I hope you will like this. आप इस पेज का स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से आप जान सकते हैं कि ये सभी क्लासिफिकेशन सिस्टम है, इनका कहीं ना कहीं बहुत इंपॉर्टेंट रोल है Plant Kingdom को स्टडी करने में। चलिए सबसे पहले Algae में जिन्हें हम कहते हैं थैलोफाइट्स भी कहा जाता है, बेसिकली क्योंकि इनके जो स्ट्रक्चर्स हैं वो बिल्कुल थैलस जैसे हैं। थैलस में स्पेसिफिक बैग लाइक राउंड और शेप, इरेगुलर शेप कैसा भी हो सकता है। ओके, जो एल्गीज़ हैं बेसिकली इनको क्लासीफाई किया गया है तीन क्लास के अंदर। सबसे पहला जो रोल है वो है कि इसके अंदर जो कि पिगमेंट्स प्रेजेंट्स होते हैं, क्लोरोफिल प्रेजेंट होता है, उसके बेसिस पे एल्गीज़ को क्लासीफाई किया है। ओके, इस हम जो नेक्स्ट स्लाइड पढ़ेंगे, डिस्कस करेंगे, वहाँ से हर साल आपके मेडिकल नीट में एक क्वेश्चन ज़रूर आता है, कंपटीशंस में एक क्वेश्चन आता है, तो प्लीज़ आप उस टेबल को ज़रूर लर्न कीजिएगा और ज़रूर नोट कीजिएगा। सेकंड है कि एल्गीज़ को क्लासीफाई किया है कि ड्यूरिंग द प्रोसेस फोटोसिंथेसिस उसके अंदर फूड रिजर्व क्या बनता है, क्योंकि सभी प्लांट्स है कुछ ना कुछ न्यूट्रिएंट मटेरियल सिंथेसाइज करते हैं, इसके बेसिस पे भी हम उनको क्लासीफाई कर सकते हैं। Even the cell wall composition, उनका सेल वॉल का कंपोजिशन क्या है। आप जानते हैं प्लांट्स में बेसिकली सेल्यूलोज होता है, पैक्टिन होता है, लेकिन कुछ अदर केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट्स भी होते हैं जो कि फोटोसिंथेसिस से बनते हैं और उसके प्लांट सेल वॉल के अंदर प्रेजेंट होते हैं, इसके बेसिस पे क्लासीफाई किया जाता है। तो इसी वजह से इन सभी तीनों कैरेक्टर्स पिगमेंट्स के बेसिस पर, फूड रिजर्व के बेसिस पर और सेल वॉल कंपोजिशन के बेसिस पर Algae थैलोफाइटा ग्रुप को पूरे के पूरे हमारे ये जो किंगडम है, जो हमारा डिवीज़न है, इसको हमने फर्दर तीन क्लास में डिवाइस किया है। तो फर्स्ट है क्लोरोफाइसी। क्लोरोफाइसी बेसिकली क्लोरोफिल की वजह से ग्रीन ऑब्जर्व होते हैं, इस वजह से इनको ग्रीन Algae कहा जाता है। फियोफाइसी बेसिकली ये ब्राउन कलर की होती हैं, इनमें पिगमेंट्स की वजह से इनको ब्राउन Algae कहा जाता है। और रोडोफाइसी के अंदर बिल्कुल स्पेसिफिक रेड कलर का pigment, that's why we consider them red algae. और आपके लिए बहुत ही डायग्राम्स हैं, लेबल डायग्राम्स हैं, मैंने अरेंज किए हैं आपकी नेक्स्ट वीडियो लेक्चर के अंदर, जिसके अंदर हम Algae को हम डिटेल में स्टडी करेंगे। चलिए कुछ और जान लेते हैं फैक्ट्स। आप इस पेज का स्क्रीनशॉट ले सकते हैं कि Algae को फर्दर तीन क्लास में क्लासीफाई किया है, क्लोरोफाइसी, फियोफाइसी एंड रोडोफाइसी। ठीक है, ग्रीन Algae की कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, उनको डिस्कस कर लेते हैं। बेसिकली आपके लिए ग्रीन एल्गीज मैंने अटैच की है, बिल्कुल यहाँ पर ये है, आप देख सकते हैं क्लेमाइडोमोनास है, ये ग्रीन Algae है। ओके, ये ग्रीन Algae है, वॉलवॉक्स है, इन वॉलवॉक्स के अंदर भी ये छोटी-छोटी इसकी कॉलोनीज़ हैं, वो डेवलप हो रही हैं। और साथ में ये है ब्राउन Algae है, जिसको फ्यूकस कहते हैं। बेसिकली इसका जो कलर होता है वो ऑलिव ग्राउंड टू ब्राउन होता है, जो इसका मैच्योरनेस के साथ साथ में इसका कलर चेंज होने लगता है। ऑलिव ग्राउंड ऑलिव ग्रीन है फाइन, और फाइनली धीरे धीरे ब्राउन में कन्वर्ट हो जाता है। बेसिकली जो बॉडी होती है इसकी, ये थैलोफाइट की थैलस जैसी है, बिल्कुल राउंड इन शेप। आप देख सकते हैं कि राउंड इन शेप है, इनका कोई स्पेसिफिक स्ट्रक्चर है बिल्कुल इस तरीके से है, और इनकी शेप कैसी है, ये बिल्कुल थैलस जैसे राउंड जैसा ही। तो हम कंसिडर कर सकते हैं कि इनकी बॉडी थैलस जैसी होती है। ओके, तो ये फर्स्ट कंसेप्ट हमारा सही है। सेकंड जो है कि ग्रीन Algae जो है ये क्लोरोफाइसी ग्रीन इन कलर होती है because the chlorophyll present inside that. Okay, third है because this is the algae, so for survival they need water, so basically they are present in aquatic environment, basically fresh water, marine और बोथ, दोनों में ये ग्रो कर सकती है। Algae का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है कि ये ग्रो करती है मॉइस्ट सॉइल, सॉइल पर, रॉक्स पर, वुड पर, इवन स्लोथ बियर आपने सुना ही हो, उसकी बॉडी के ऊपर भी Algae ग्रो करती है। तो इस तरीके से ये पैरासाइटिक Algae भी कह सकते हैं, वो हम स्टडी करेंगे आगे के फैक्ट्स में, आगे के पेजेस में। और फेवरेबल जो कंडीशंस हम कहेंगे, जब भी इसमें फेवरेबल कंडीशन आएगी तो इसमें रिप्रोडक्शन जो होगा एसेक्सुअल होगा। फेवरेबल कंडीशन में रिप्रोडक्शन एसेक्सुअल होता है और वो होता है जू स्पोर्स की वजह से, एप्लानोस्पोर्स की। बेसिकली जू स्पोर्स होते हैं, ये मोटाइल स्पोर्स होते हैं। आप देख सकते हैं कि यहाँ पर दो फ्लैजिला नज़र आ रहे हैं और बेसिकली जो क्लेमाइडोमोनास है इसमें जब सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है तो इसका एक एग्जाम्पल ये आप देख सकते हैं कि सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है क्लेमाइडोमोनास में होता है और इसमें हम कहते हैं आइसोगेमस। आइसोगेमस इसलिए कहते हैं कि मेल और फीमेल जैमेट जो हैं वो दोनों की साइज शेप बिल्कुल ऐसी होती है, हम उसको आइडेंटिफाई नहीं कर सकते कि ये मेल है कि ये फीमेल है, दोनों आइडेंटिकल इन शेप होते हैं। एनिसोगेमस में मेल एंड फीमेल जैमेट दोनों डिफरेंट होते हैं। इसका एग्जाम्पल आपका है यूलोथॉरिक्स है, मैंने इसका पेज में डायग्राम अरेंज नहीं, नेक्स्ट प्रेजेंटेशन में आप देखेंगे उसको। और ऊगेमस के अंदर जो हमारे पास एग्जाम्पल है वो है वॉलवॉक्स और फ्यूकस का, और मैंने आपके लिए फ्यूकस के डायग्राम को अरेंज किया, आप देख सकते हैं, जिससे कि आप इजीली मेमोराइज कर सकें। बेसिकली जो क्वेश्चन पूछा जाता है जनरल कैरेक्टरिस्टिक्स पर पूछा जाता है, तो आप Algae की जनरल कैरेक्टरिस्टिक्स को नोट कर सकते हैं। और साथ में फेवरेबल कंडीशन में जो ये रिप्रोडक्शन है सेक्सुअल कब होता है, ये फेवरेबल कंडीशन में ही होगा। ओके, और सेक्सुअल रिप्रोडक्शन किस में होता है, एनिसोगेमस है या आइसोगेमस है, यूगेमस के बेसिस पे आप ये एग्जाम्पल्स को लर्न कर सकते हैं। इस पेज का स्क्रीनशॉट ले सकते हैं एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू के लिए, आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। मूव करते हैं कि फर्दर इन क्लोरोफाइसी, फियोफाइसी और रोडोफाइसी को जो क्लासीफाई किया है, ये आपके सामने नाम मेंशन है, क्लोरोफाइसी, फियोफाइसी एंड रोडोफाइसी। इनके कॉमन नेम हम जानते हैं कि ग्रीन Algae है, ब्राउन Algae है फियोफाइसी, और रोडोफाइसी रेड Algae. इनके फर्स्ट अल्फ़ाबेट से भी हम आइडेंटिफाई कर सकते हैं। बेसिकली जो इसमें मेजर पिगमेंट प्रेजेंट है जिसे हम कहते हैं क्लोरोफिल, और क्लोरोफिल कौन सा प्रेजेंट है इसमें आप देख सकते हैं क्लोरोफाइसी के अंदर chlorophyll A and B present है, जबकि फियोफाइसी में chlorophyll A and C present है, साथ में फ्यूकोजैंथीन नाम से एक पिगमेंट भी प्रेजेंट होता है, फ्यूकोजैंथीन। ओके, और रोडोफाइसी के अंदर आप देख सकते हैं कि chlorophyll A and D present है, साथ में फाइकोएरिथ्रिन नाम का एक पिगमेंट है जिसकी वजह से इसका कलर रेड होता है। ओके, फाइकोएरिथ्रिन, ये एरिथ्रिन वर्ड हम एरिथ्रोसाइट जो वर्ड हम यूज़ करते हैं बेसिकली एरिथ्रो का मीन्स ही रेड होता है बेसिकली। ओके, चलिए डिस्कस कर लेते हैं कि इसमें स्टोर फूड क्या है। क्लोरोफाइसी बेसिकली क्लोरोफिल है तो फोटोसिंथेसिस करेगा तो स्टार्च बनता है इसके अंदर, जबकि फियोफाइसी ब्राउन Algae के अंदर स्टार्च की जगह यहाँ बनता है एक कार्बोहाइड्रेट का ही एक हम कह सकते हैं कि दूसरा फॉर्म है जिसे हम कहते हैं mannitol and laminarin. Mannitol and laminarin ये भी एक कार्बोहाइड्रेट की एक फॉर्म है जो कि यहाँ बनती है फियोफाइसी में। जबकि रोडोफाइसी के अंदर स्टार्च के साथ साथ में एक फ्लोरिडिन स्टार्च बनता है जो कि स्टोर्ड फूड में, फूड के रूप में इसकी बॉडी में स्टोर हो जाता है। तो इस तरह जान सकते हैं कि क्लोरोफाइसी में स्टार्च एक स्टोर फूड है, जबकि फियोफाइसी में मैनिटॉल एंड लेमिनेरिन है और रोडोफाइसी में फ्लोरिडिन स्टार्च है। ये टेबल आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, और नीट एग्जाम में हर साल एक क्वेश्चन पूछा जाता है। जैसे लास्ट ईयर में मैनिटॉल और लेमिनेरिन से रिलेटेड आया था कि आपके सामने चारों ऑप्शन थे, हमारे पास हमारे कोर्स में सिर्फ तीन Algae है, जबकि कुछ हायर क्लासेस में पढ़ेंगे तो आपको एक फोर्थ Algae और कलर के बेसिस पर आपको पढ़ने को मिलेगी। ओके, चलिए डिस्कस कर लेते हैं इनके सेल वॉल में। सेल वॉल में बेसिक क्लोरोफाइसी में सेल्यूलोज होता है, जबकि फियोफाइसी में सेल्यूलोज के अलावा उसकी आउटर कवरिंग के अंदर एक म्यूसिलेज जेल लाइक सब्सटेंस और प्रेजेंट होता है जिसको ज्वाइन करता है, that is एल्जीन। उसको हम एल्जीन कहते हैं। हम डिस्कस करेंगे जब हम स्पेसिफिकली क्लोरोफाइसी को डिटेल में पढ़ेंगे। एल्जीन नाम का एक सब्सटेंस और प्रेजेंट होता है, जबकि रोडोफाइसी में सेल्यूलोज ही प्रेजेंट होता है। ठीक है, तो ये हमें ध्यान रखने हैं। इसके अलावा फ्लैजिला नंबर एंड पोजीशंस भी लिखे हुए हैं कि क्लोरोफाइसी में बेसिकली टू टू एट फ्लैजिला हो सकते हैं, जैसा हमने क्लेमाइडोमोनस में डिस्कस किया था कि दो फ्लैजिला होते हैं, टू टू एट हो सकते हैं, इक्वल हो सकते हैं। ओके, फियोफाइसी के अंदर टू फ्लैजिला हो सकते हैं, अनइक्वल हो सकते हैं, साइज में लंबे या छोटे हो सकते हैं, जबकि रोडोफाइसा में फ्लैजिलाज एब्सेंट होते हैं। कहाँ ये एग्जिस्ट करती हैं? क्लोरोफाइसी because green है, फोटोसिंथेटिक है, तो ये फ्रेश वाटर में, ये ब्रैकिश वाटर में जो ठहरा हुआ पानी होता है, इवन जो सॉल्टी वाटर है कहाँ सी शोर के आसपास में, वहाँ ग्रो करती है। फियोफाइसी है ये फ्रेश वाटर में और ब्लैकिश, ब्रैकिश वाटर के अंदर सॉल्टी वाटर में ग्रो करती हैं, और साथ में हमारी रोडोफाइसी ये भी फ्रेश वाटर में और ब्रैकिश वाटर और सॉल्टी वाटर तीनों में ग्रो कर सकती हैं। तो आप इस पेज का स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट है। I hope you will like this presentation.
So please like and share and subscribe. Thank you, have a nice day, take care. Next video में हम इन तीनों एल्गीज के एग्जाम्पल्स के साथ में फिर दोबारा मिलेंगे। Till then bye bye, take care.